भारत में कोरुना की मरीजों का आकड़ा एक लाख माफ की जिगा 15712 तक पहुँच गया तो वही 507 लोगों की मौत भी हो गई है जबकि 2230 लोग कोरुना की मरीज जो थे वो स्वस्थ हो गए हैं महाराश्रों के वारत सबसे जादा प्रभावित है जहां कोरुना मरीजों का आकड़ा 3600 के पार जा पहुचा महाराश्रों के वारत सबसे जादा कोरुना से संक्रमित मरीज दिल्ली में ही है आपको बता दे कि दिल्ली में अभी तक 1700 से जादा लोग कोरोना के संक्रोमन के शिकार हो गए है लगादार यहाँ पर पूरे देश में कोरोना का प्रकोब बढ़ता जारा है 15,000 का आकड़ा पार कर गई है कोरोना के पॉजिटिव मरीजों की संक्या पूरे देश भर में महराश्रो वो देश का एक राज्य है जहां पर सबसे जाला तेजी से पैर पसा रहे हैं कोरोना ने अभी तक कोरोना से 507 लोगों की मौत भी हो गई एक रहात की खबर ये है कि 2230 लोग जो करोना की संक्रमित है वो अब ठीक हो चुके है ये एक रहात की खबर है लेकिन अभी भी 12,000 के पार यहां पर आक्टिव केसिज कोरोना वारस के अभी देश भर में है हलाकि सरकार के द्वारा केंद्रो और सभी राज़सरकारी मिलकर अभी एक साथ कारी कर रही है और इस वारत से निपटने की पूर्ण तया यहां पर तयारी की गई है हर बार नई योजना के साथ में हम प्रधान मंत्री को सुनते हैं राज्यों में यहाँ पर राज्य के मुत्मुख्य मंत्री जो है वो सतर्क है लेकिन फिर भी कहा जा सकता है कि पुरी देश में जो कुरोणा का आकड़ा है वो यहाँ पर बढ़ता तो जा रहा है 15,000 का आकड़ा पार कर चुकी है संख्या 2230 कुरोणा के मरीज ठीक भी हुए है अभी भी जो का आक्टिव केसिस है पुरे देश भर में वो 12,000 के पार उनकी संख्या है 507 लोगों की मौत हो गई है इस वारस के चलते पुरे देश भर से और इसी खबर पर अधिक अपडेट के लिए एवन सवादादा प्रीत किरन मेरे साथ में फोन लाइन पर चुकी है प्रीत यहां पर 15,000 का आकड़ा पार कर गई है कोरोणा की संख्या कल भी सप्रेल है और मौडिफाइड लॉक्डाउन कल से लागो होने वाला है क्या कहींगे आप इसके बारे में बिल्कुल कल 20 अप्रेल है लेकिन जिस तरीके से में का नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है जैकि उसके अनुसार आप नौन अशेंशेंशियल जा चीजे हैं तो ग्यार जरूर के साथ कि लोग अपना जरूरी जो काम है वो शिरू कर सके लेकिन अब जो गयार जरूरी जो एक कॉमर्स पे रोक लगा दी गई है जी अफिलाल मामले क्योंकि लगातार बढ़ते जा रहे हैं दिल्ली जहां पर देश की दो पतीशत दिंता रहती है वहां पर 12 पतीशत दिं जोन बनाने की या फिर होट्सपोर्ट बनाने के बाद भी आगड़े बढ़ रहे हैं तो अब इस पर रोक लगाने के लिए पर एक पैसला लिया गया है जी प्रिते कोड़ी साब से जाना चाहूंगी चूगी कल 20 अप्रेल है तो यहां पर कुछ शर्तों के साथ में बनाने की कोशिश करते दिख रहे हैं प्रधान मंत्री मोधी जन्ता से मुकातिब हो रहे हैं ट्रीच कर रहे हैं करोना वाइरस को इके ऐलर्ट दे रहे हैं उनकी तरफ से यह भी कावाज रहा था कि कुछ शर्तों के साथ रियायर दी जाएगी लेकिन दिल्ली और मुंबी जरी जो चो जैसे जीप जहां रहरे हैं पर आएंकरा लगातार बढ़ रहा है डिली सरकार के हो पे अदिल्ली के मुक्रिमंदर्री阿rwin केज्जिवार की तरफ से कहा गया कि ज्यादा स्पक्ति बढ़ती जाहेजी दिल्ली में बाखी जो रागे हैं जहां पर करोना की इतने पाई है आम देनी है वो मिलती रहे बरकरा रहे ताकि रोज मरा के तो खाने पीने की जब रबस्तार वो तके मज़ूरों के लिए जी तमाम जानकारी के लिए धनेवाद प्रीत पूरे देश भर्स हम आपको कुरोना की ताज़ा अपडेट दे रहे हैं ताज़ा आकरा जो है क कौरोना के संक्रमित मरीजों का देश भर से 15,000 की संख्या को पार कर चुका है 2230 मरीज ऐसे भी है राहत की बात यह है कि वो ठीक हो चुके है और 507 लोगों की संक्रमित मरीजों के चलते देश भर से अभी तक मौत हो गई है लगातार यहाँ पर कोरोणा के जो संक्रमित मरीज है उनकी संख्या में बड़ुत्री यहाँ पर देखने को तो मिल रही है लेकिन सरकारों जिस प्रकार से सरकारे तमाम सरकारे प्रतिबद है अपने अपने प्रुदेश को और पूरे रेश को इस संकट की घड़ी से उभारने के लिए जनता भी प्रतिबद है अपने अपने घरों में लॉकडाउन है चालिस दिनों का ये लॉकडाउन अभी तक बढ़ा दिया गया है आपको बता दे कि पहले कीस दन उसके बाद में अन्या 19 दिनों के लिए प्रुदान मंत्री ने ये घोशना की आगामी 3 मई तक लॉकडाउन जारे रहने वाला है और इसी खबर पर अधिक चर्चा के लिए एवन टीवी के चानल है अनील लोढ़ा जी मेरे साथ में फोल लाइन पर जोड़ चुके है जड़वार की तरह है एक तरह हम लियायते देरें थोड़ा बोत खोल रहे हैं क्योंकि हम इस दवाव में हैं हमारे रोज कमा कर खाने वाले लोग दिया जाए जिंदाब ने रहे सकते जी तमाज कितना पैसा बाट रहा है KITना अनाज माट रहा है कितना खाने काने असाओन म भी है और हम कोरोना को रोपने के दवाओ में भी है तो फोड़ा सा बीस अरास्ता निकालने की कोशिश की गही है समझने कि सौ में से तीस परसेंट कल खुज जाएगा बजार जी तक आने जाने लग जाएंगे सामान आने जाने लग जाएगा ओम बिलीविजिक छूट मिल रह लेकिन अगर कहीं जो सबसे बड़ा डर है कि जो 21 दिन के लोग डाउन से 24 परचीश दिन हो गए उस दिन 25 जिन के लोग डाउन से जो हमने उपलब्दी आसिल की है जी दुनिया में जिस तरह कोरोना बढ़ रहा है उस तरह भारत में नहीं बढ़ बारा है कहीं हम उस मीडिया के सामने सबसे बड़ा ये प्रस्ते हैं कि हम जिस रात की सांस महसूस कर रहे हैं मोडिफाइड होने से लोग डाउन के जी कहीं वो रहत हमारी किसी गफलत की वज़े से एक नुकसान दे ना हो जाए बहुत बड़ी इस बात की हमको सब को चिंता करनी पड़ेगी इ अपने दर्शकों को कहना चाहता हूँ बिल्कुल दूसरी बात जोती ये सब जैती सबसे बड़ी बात जो दुनिया में आज गटना हुई है कि कल रात को अमरीकी राश्पती ट्रंप ने चीन को दंका दिया है जी और उन्हें चीन को कह दिया है कि अगर कोरोना वायरस के ब इसका परिणाम बुकदना पड़ेगा ये बहुत बड़ी धंकी है ट्रंप की हो सकता है ट्रंप अमरीका में जिसतरे लोग मर गए 36,000 उससे बदावात हो रहे हूं चात लाग लोग वहां पर संक्रमित हैं और अमेरिका की एकॉनोमी दूब रही है वापस तो इसलिए उनक सब्सक्राइशन भी हो सकता है लेकिन वह ऐसे राष्टपती हैं जिनकी पॉलिटिकल विजदम के उपर उनकी आर्थिक मीतियां आर्थिक सोच आवी है जी और वह इस नुकसान को डालर के दूबने को बरजास नहीं कर पाएंगे तो बहुत सारे लोगों को इस बात की भी है कि कोरोना वाइरस के लबाए दूसरा एक नया वाइरस पैदा ना हो जाए राजिये की में दुनिया की और सामरी ग्रूप से कोई बड़ी घटना ना हो जा इसकी बड़ी चिंता हो गई है ट्रंप के इस बयान के बाद जी तीसरी बात यह जो सब के हमें आ चुकी है चीन चीन की नियत पर भी शक हो रहा है लोगों को चीन में जो करकित दी है उसको भी शक हो रहा है जी और जिस तरह के सबस्टेंडर किट आ रहे हैं भारत में भी सबस्टेंडर किट आए वापत लोटाने पड़ रहे हैं इस से पूरी दुनिया में चीन विलेन बन गया है और च आज तो नजर नहीं आ रहेगा लेकिन कोरोना से निपट लेंगे कोरोना मुक्त विश्व जो होगा वो बिल्कुल दूसरे तरह का विश्व होगा अगर मनुश्यता बची रही मानव जाती बची रही तो उसकी सारी समीकरन रणनीतियां सोच काम करने तरीका जीवन शेली सब असकुल बदल जाने वाला है इसके बाद में यह मैं कहना चाहूंगी चुकि कोरोना जो अब आया है पूरे विश्व में काफी सारी चुनौतिया अपने साथ में लेकर आया है वैश्विक समस्या तो यह है ही लेकिन अगर भारत की बात की जाए तो यहां पर कुछ अगर में भी शुरू की गई क्या कहेंगे आप इसके बारे में मैं बहुत दुख के साथ अफसोस के साथ इस्विकार करना चाहता हूं कि भारत में यह अनादर तरह का दूसी तरह का पॉलिटिकल वाइरस हो गया है जी कुरोना वाइरस के माध्यन से और जिस दिन हम कुरोना वाइरस से उबर जाएंगे वो उस दिन हम कोई खुशी नहीं मना पाएंगे इसकी मुझे ऐसा लगता है क्योंकि हमारे समाज में तब तरक यह वाइरस तूब त्रकी कॉशल मीडिया पर जिससतर एक वक्षिछ लगातार पुलिस पर हमला कर रहा है स्वास कर्मियों पर हमला कर रहा है, वीडियो आरहे हैं कि दोटों पर ठूक के नोट रखे जा रहे हैं, सब्जी तूक के सब्सक्राइब इस से गहना फैल रही है पूरे देश में लोगमें, यह जो दूसरा वाइरस है, जो भी फैला रहा है, मैं यह नहीं कहता है, कोई प्ल नाम होने वाले हैं जिसकी बात आज भी करना उचित नहीं है की जा सकती है हमें दूर तक दिखा ही दे रहा है लेकिन आज हम इस बात की चल्चा करके अपने समाज के लोगों की के दुख को बढ़ाना नहीं चाहते जी बलकि ये कहना चाहते हैं कि समाज इस वाइरस को फैलने से जो के घरना का वाइरस बहुत दूर तक जाएगा और बहुत नुक्सान करेगा भारत का भी समाज का भी जी चलाब मैं ये एक बात और कहना चाहता हूं दो घटना है आज हुए दुनिया में एक मेरी जानकरीम आया है कि जो हाइड्रो क्लोरोकसीन दवा बनती है जी उसक कच्चा माल नौगुना महंगा हो गया है भारत में जब से अमेरिका ने दवा मंगाई है तब से इसकी चर्चा हो गई है कि ये दवा शायद निपड सकती है कोरोना से तो कच्चा माल देने वाल नौगुना महंगा कर दिया यानि कि उनके उनके जो लाल सा है धनतापती की म है और जो कीमत ते है उसमें बढ़ाई भी कच्छे माल की कीमत ते वो दवा बनने ही सकती जी यह एक बड़ा संकट देश के सामने हो गया है कच्छे माल वालों को भारत सरकार को रोखना पड़ेगा अपनी कीमत बढ़ाने से यह मैफून परस्नाज कई चैनल पर कई जगे वैक्सीन डवलाप अगर हो जाएगा जी तो किस देश का एकादिकार रहेगा कौन इससे मुनाफ़ा कमाएगा कौन कमाएगा मानुता जहां खत होने के कगार पर आ गई हो मनुशिप जाती के सामने ऐसा बड़ा संकत हो और दुनिया के देश और बड़ी दवा बनाने वाल बनाने की हो सबता है इश्वर करें भारत में बने तो कम से भारत की नीदी यह नहीं रहेगी कि वो निजात पे रोग लगा दिया दुनिया को नहीं दे जी या इसके पीचे ऐसा मुनाफ़ा लेकिन दुनिया में ऐसे देश और ऐसी कंपनिया मौजूद है बेहर अफसूस क यह बहुत संकट की और दुख की बात है इस समय जी तमाम चर्चा के लिए बहुत बहुत शुक्री आनिल जी आपको आप हमने हमारे एवन टीवी के चानल हैट को सुन रहे थे काफी जादा तसलीक से उन्होंने इस पूरे मामले पर अपने अपने राय रखी और काफी भर में क्या क्या इस महौल को लेकर के स्थिती बनी हुई है